नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में सुखाड़ को लेकर सियासत बहस। Jharkhand में इस साल मानसून में हुई कम वर्षा से धान उत्पादन पर गंभीर असर पड़ने की संभावना है। राज्य के जिलों में सामान्य से करीब 50 प्रतिशत कम वर्षा हुई है। ऐसे में Jharkhand के सियासत में सुखाड़ को लेकर बहस होने लगी है। भाजपा ने हेमंत सरकार को किसानों को लेकर निर्दयी बता रहा है। वहीं कांग्रेस राज्य सरकार का बचाव करते हुए किसानों को राहत देने के लिए तत्पर होने की बात कह रही है। बता दें, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि Jharkhand सरकार किसानों को लेकर निर्दयी है। भारतीय जनता पार्टी ने विधानसभा में सुखाड़ के मुद्दे पर सरकार से राहत उपायों की घोषणा की मांग की थी। हम लोगों ने राज्यसभा में भी राज्य के किसानों को राहत के लिए केंद्र सरकार से सहायता की मांग की है, लेकिन राज्य सरकार अभी सूखे की स्थिति का आकलन ही नहीं कर पाई है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस किसानों के कल्याण के नाम पर उन्हें ठग रहे हैं। इस सरकार ने किसानों को सब्जियों के लिए भी न्यूनतम समर्थन मूल्य का वादा किया था, आज तक इस पर कोई चर्चा नहीं हुई। Jharkhand में 20 अगस्त को भारी बारिश। मौसम विभाग ने 20 अगस्त के लिए जो पूर्वानुमान जारी किया है उसमें कहा है कि देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज के साथ साथ पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा तथा सरायकेला खरसावां जिला में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। वहीं सरायकेला खरसावां, पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम में कुछ जगहों पर अति भारी वर्षा होने की चेतावनी मौसम विभाग ने दी है। बता दें, 20 अगस्त के लिए जो चेतावनी जारी किया गया है उसमें कहा गया है कि गुमला और सिमडेगा जिला में कहीं-कहीं भारी से बहुत भारी वर्षा हो सकती है। वहीं लातेहार, लोहरदगा, रांची और खूंटी में भी कहीं-कहीं भारी वर्षा हो सकती है। हेमंत सोरेन व बसंत सोरेन की सदस्यता रद्द होने पर Jharkhand का नया सीएम शिबू सोरेन। Jharkhand में आने वाले कुछ दिन राजनीतिक सरगर्मी से भरे होंगे। इसकी वजह भारत निर्वाचन आयोग में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और उनके भाई विधायक बसंत सोरेन के खिलाफ चल रहा मामला है। भाजपा ने दोनों के खिलाफ अलग अलग शिकायत राज्यपाल रमेश बैस के समक्ष की थी। बता दें, हेमंत सोरेन पर आरोप है कि उन्होंने मुख्यमंत्री के पद पर रहते हुए रांची के अनगढ़ा में पत्थर खनन लीज आवंटन कराया। मुख्यमंत्री के पास खान विभाग भी है। भाजपा का दावा है कि यह जनप्रतिनिधित्व कानून का उल्लंघन है, लिहाजा उनकी विधानसभा की सदस्यता समाप्त की जाए। बता दें, हेमंत सोरेन के नेतृत्व में चल रही सरकार को विधानसभा में पर्याप्त बहुमत है, लेकिन उनकी विधानसभा की सदस्यता समाप्त होने की स्थिति में विकल्प खुले हैं। ऐसे में Jharkhand मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष शिबू सोरेन स्वाभाविक पसंद हो सकते हैं। उनके नाम पर झामुमो के साथ साथ कांग्रेस को भी कोई आपत्ति नहीं होगी।
सीएम Hemant ने रांची में फ्लाईओवर व सड़कों का शिलान्यास किया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को राजधानी के तीन महत्वपूर्ण सड़क परियोजनाओं की सौगात दी। योजनाओं का शिलान्यास करते हुए उन्होंने कहा कि इन सड़कों का निर्माण पथ निर्माण विभाग 20 महीने के अंदर पूरा करेगा। इससे राजधानी को सड़क जाम से मुक्ति मिलेगी। सरना स्थल मैदान सीरम टोली में आयोजित समारोह में मुख्यमंत्री ने कहा कि कटहल मोड़ से अरगोड़ा आने के क्रम में हमेशा सड़क जाम का सामना करना पड़ता है। सड़क चौड़ीकरण से आम जनता को इस समस्या से निजात मिलेगी। नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज का अवधि विस्तार नहीं करने पर खुशी। नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज की अवधि विस्तार को दोबारा अधिसूचित नहीं करने पर विभिन्न संगठनों ने रांची के डंगरा टोली चौक से पुरुलिया रोड, मेन रोड और शहीद चौक होते हुए अल्बर्ट एक्का चौक तक विजय जुलूस निकाला। इसे जन संघर्षों के जीत बताया और इसके लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के प्रति आभार जताया। बता दें, अल्बर्ट एक्का चौक पर हुई सभा में नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज विरोधी केंद्रीय जनसंघर्ष समिति लातेहार गुमला के सचिव जेरोम जेराल्ड कुजूर ने कहा कि जब तक नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज रद्द होने की सूचना जारी नहीं होती तब तक हमारा संघर्ष जारी रहेगा। कोरोना संक्रमित लोगों में से 60 प्रतिशत नए वेरिएंट की चपेट में। राज्य में ओमिक्रोन के नए वेरिएंट की पहचान की गई है। आंकड़ों के मुताबिक राज्य में जितने संक्रमित मरीज हैं उनमें से 60 फीसदी मरीज इसी नए वेरिएंट की चपेट में हैं। कोरोना का जो नया वेरिएंट है वो ओमिक्रोन का ही एक स्वरूप है। नए वेरिएंट के संक्रमित लोगों के आंकड़े बीते तीन दिन में सामने आए हैं। एक्सपर्ट की माने तो नए वेरिएंट से चौथी लहर की आशंका जताई जा रही है। बता दें, राज्य में कोरोना संक्रमितों में जो नया वेरिएंट पाया गया है उसे सेंटोरस कहा गया है। रिम्स प्रबंधन ने रिपोर्ट जारी कर बताया है कि पिछले तीन दिनों तक राज्य के विभिन्न लैब से आए एक सौ बानवे सैंपल की जांच की गई, जिसमें 180 रिपोर्ट के नतीजे आए। सेंटोरस वायरस ओमिक्रोन बी ए चार का रूप है, जिसे B A two point seven five और टू पॉइंट सेवन सिक्स कहा जाता है। राज्य स्तरीय पुरस्कार जीतने वाले शिक्षक को एक लाख। राज्य में वर्ष 2022-23 के लिए शिक्षक पुरस्कार के लिए शिक्षकों की चयन प्रक्रिया शुरू हो गई है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इस संबंध में सभी जिलों को पत्र भेजा गया है। प्रखंड से लेकर राज्य स्तर तक शिक्षकों का चयन किया जाएगा। बता दें, प्रखंड स्तरीय पुरस्कार के लिए चयनित शिक्षकों को दस हजार रुपये, वहीं अनुमंडल स्तरीय पुरस्कार के लिए बीस हजार रुपये, वहीं जिला के लिए पचास हजार व राज्य स्तरीय पुरस्कार के लिए एक लाख रुपए मिलेगा। शिक्षकों के चयन को लेकर मापदंड भी निर्धारित किए गए हैं।
Jharkhand में जन्माष्टमी पर सीएम Hemant ने दी शुभकामनाएँ। रांची के मोराबादी मैदान में श्री कृष्ण जन्माष्टमी आयोजन समिति की ओर से श्री कृष्ण जन्मोत्सव एवं दही हांडी प्रतियोगिता का आयोजन हुआ। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Jharkhand वासियों को श्री कृष्ण जन्माष्टमी की शुभकामनाएँ दी। उन्होंने कहा है कि कोरोना महामारी के कारण हम भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव को इतने हर्षोल्लास से नहीं मना पा रहे थे। आज दो साल बाद हम एक साथ फिर से एकत्रित हुए हैं। यह परंपरा ऐसे ही आगे बढ़ते रहे। उन्होंने कहा कि आज खुशी का दिन है। भगवान श्री कृष्ण हम सब पर अपना आशीर्वाद बनाए रखे। उनकी कृपा से अगले वर्ष भी हम इसी प्रकार एकत्र होकर श्री कृष्ण जन्मोत्सव धूमधाम से मनाएँगे। Jharkhand के बुढ़ा पहाड़ में नक्सलाइट की घेराबंदी। Jharkhand छत्तीसगढ़ सीमा पर स्थित बुढ़ा पहाड़ क्षेत्र के थलिया और तीसिया के जंगल में जोरदार विस्फोटों से आसपास का क्षेत्र दहल उठा। जिस इलाके में विस्फोट हुआ है वह गढ़वा लातेहार और छत्तीसगढ़ सीमा का पिन पॉइंट है। इससे स्थानीय ग्रामीणों में दहशत है। घटना के बाद सतर्क होकर सुरक्षा बलों की ओर से सघन जाँच अभियान चलाया जा रहा है। बता दें 25 लाख के इनामी नक्सली सौरभ समेत 40 से 50 माओवादियों के बुढ़ा पहाड़ में कैंप करने की सूचना है। बताया जा रहा है कि 11 बजे रात से 3 बजे तक तकरीबन 35 से 40 विस्फोट हुआ है। जेएससीए ने किनन स्टेडियम में अमिताभ चौधरी को दी श्रद्धांजलि। Jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन की ओर से शुक्रवार को किनन स्टेडियम में श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया गया, जिसमें जेएससीए के पूर्व अध्यक्ष अमिताभ चौधरी को भावभीनी श्रद्धांजलि दी गई। Jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के सदस्य व क्रिकेटर इसमें शामिल हुए। जेएससीए के पूर्व सचिव राजेश वर्मा ने अमिताभ चौधरी की जीवनी पर प्रकाश डालते हुए कहा कि अमिताभ चौधरी के कारण ही Jharkhand जैसा छोटा व नया राज्य क्रिकेट की ऊंचाइयों तक पहुँचने में कामयाब रहा। अमिताभ चौधरी की बहन ईरा ने नम आँखों से अपने भाई को याद करते हुए कहा कि वह क्रिकेट के दीवाने स्कूल के समय से ही थे। लोहरदगा में पीएलएफआई का एक उग्रवादी गिरफ्तार। उग्रवादियों के खिलाफ अभियान में लोहरदगा पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने पीएलएफआई उग्रवादी संगठन के सदस्य बादल उरांव को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार पीएलएफआई उग्रवादी की पहचान सेन्हा थाना क्षेत्र के जोगरा निवासी बादल उरांव को निशानदेही पर एक रिवॉल्वर और नक्सलियों के कई पोशाक बरामद किए गए हैं। लोहरदगा एसपी कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में गिरफ्तार उग्रवादी और बरामद सामान को मीडिया के समक्ष प्रस्तुत करते हुए एसपी आर राम कुमार ने बताया है कि पुलिस इस उग्रवादी की गिरफ्तारी को लेकर विगत कई दिनों से लगातार काम कर रही थी।
Jharkhand में प्रमोशन पर लगी रोक हटी। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत में प्रोन्नति को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। इस दौरान अदालत ने प्रोन्नति पर लगी रोक की अवधि को नहीं बढ़ाया है। अदालत ने इस मामले में विस्तृत सुनवाई के लिए 8 सितंबर की तिथि निर्धारित की है। ऐसे में अब राज्य के सभी विभागों में दी जाने वाली प्रोन्नति पर रोक नहीं रहेगी। 4 अगस्त को इस मामले की सुनवाई करते हुए अदालत ने 18 अगस्त तक सभी प्रकार की प्रोन्नति पर रोक लगा दी थी। सुनवाई के दौरान अदालत ने मौखिक कहा है कि राज्य सरकार प्रोन्नति दे सकती है। अदालत ने इस मामले में डीजीपी को जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। Jharkhand में कोरोना का नया सब वेरिएंट सेंटोरस। दिल्ली सहित देश के कई शहरों में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ने के लिए जिम्मेदार माने जा रहे नया वेरिएंट सेंटोरस Jharkhand में मिला है। Ranchi स्थित राजेंद्र आयुर्विज्ञान संस्थान रिम्स में हुई जीनोम सीक्वेंसिंग में इसकी पुष्टि हुई है। सेंटोरस कोरोना के वेरिएंट ओमिक्रोन का सब वेरिएंट है। रिम्स को विभिन्न मेडिकल कॉलेज एवं अन्य लैब से कुल एक सौ बानवे R T P C R sample genome sequencing के लिए मिले थे। ये सभी सैंपल जून जुलाई में लिए गए थे। इनमें से 12 सैंपल सीक्वेंसिंग में फेल हो गए, जबकि शेष एक सौ नवासी सैंपल में किसी सैंपल में डेल्टा वेरिएंट नहीं मिला। सभी सैंपल में ओमिक्रोन के ही सब वेरिएंट सेंटोरस व अन्य सब वेरिएंट मिले हैं। गढ़वा में वार्डन ने छात्रा को बेरहमी से पीटा। गढ़वा जिले के धुरकी प्रखंड स्थित कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय की वार्डन सह शिक्षिका पर तेरह वर्षीय छात्रा कंचन कुमारी की बेरहमी से पिटाई करने और नाली का गंदा पानी पिलाने का आरोप लगाया है। छात्रा घायल है। वह धुरकी प्रखंड की अम्बा खोरिया पंचायत के बरहसोती गांव की रहने वाली है। बता दें, पिता वीरेंद्र भुइयां और पीड़िता कंचन कुमार ने बताया है कि 16 अगस्त शाम करीब चार बजे वह बेडरूम में सो रही थी। इसी क्रम में वार्डन सह शिक्षिका सुमन अग्रवाल वहां पहुंची। भूत भगाने की बात कहते हुए पिटाई करने लगी। पिटाई के बाद नाली का गंदा पानी पिलाया गया। पिटाई से वह घायल हो गई। आनन फानन में इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया गया। चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल घोटाले में सीबीआई रेड। Jharkhand के धनबाद में दो जगहों पर सीबीआई ने छापेमारी की है। मिली जानकारी के अनुसार चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल घोटाले को लेकर सीबीआई की छापेमारी हुई है। इससे पहले 26 और 27 मई को देश भर के 18 ठिकानों पर सीबीआई ने छापेमारी की थी। छापेमारी के लिए पहुंची टीम ने मीडिया को कुछ भी बताने से इनकार किया। उन्होंने कहा कि हम इसके लिए ऑथराइज्ड नहीं हैं। दो स्थानों में से एक बैंक मोड़ थाना क्षेत्र का इलाका है, जहां सीबीआई ने छापेमारी की। यहां ताइक्वांडो संघ के पूर्व अध्यक्ष प्रभात शर्मा के आवास में छापेमारी की गई।
स्कूलों के इस्लामीकरण पर Jharkhand सरकार सख्त। Jharkhand के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों और जिला शिक्षक अधीक्षकों के साथ बैठक की। इस दौरान उन्होंने राज्य के सरकारी स्कूलों में मिड डे मील के तहत कार्यरत अस्सी हजार महिला रसोइया का सत्यापन कार्य इसी महीने के भीतर पूरा करने का निर्देश दिया। बैठक के दौरान शिक्षा सचिव ने कहा है कि राज्य के सामान्य सरकारी स्कूलों का नाम बदलना, साथ ही रविवार की जगह शुक्रवार की छुट्टी देने जैसी लापरवाही नहीं होनी चाहिए। यदि किसी स्कूल से इस तरह की शिकायत आती है तो इस मामले से संबंधित लोगों के अलावा पदाधिकारियों पर भी कानूनी कार्रवाई होगी। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि स्कूलों के प्रार्थना में भी कोई बदलाव नहीं होनी चाहिए। Jharkhand में सियासी हलचल, 20 को बैठक। Jharkhand में सियासी हलचल तेज हो गई है। ये हलचल खदान लीज मामले में चुनाव आयोग के द्वारा अगले कुछ दिनों फैसले लेने को लेकर है। चुनाव आयोग में खदान लीज मामले को लेकर सुनवाई पूरी हो चुकी है। ऐसे में फैसला को लेकर तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। सत्ताधारी दल ने भी संभावित फैसले को लेकर भविष्य की रणनीति बनानी शुरू कर दी है। कांग्रेस ने अपने सभी विधायकों को रांची में जमे रहने को कहा है। वहीं जेएमएम और राजद के विधायक भी रांची पहुँचने लगे हैं। बता दें 20 अगस्त को मुख्यमंत्री आवास पर सत्ताधारी दल की बैठक बुलाई गई है। यूपीए की इस बैठक में जेएमएम, कांग्रेस और राजद के विधायक शामिल होंगे। इधर कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता राकेश सिंह ने कहा है कि रांची में रहने का निर्देश अफवाह है। सरकारी स्कूलों में क्यों घट रहा नामांकन, जांच। राज्य के सरकारी स्कूलों में लगातार बच्चों का नामांकन घट रहा है। हाल में जारी आंकड़ों के मुताबिक Jharkhand में इकसठ सौ स्कूलों में बच्चों का नामांकन घटा है, जिसके बाद शिक्षा विभाग ने सख्त कदम उठाने का फैसला किया है। इस संबंध में दिशा निर्देश भी जारी किए गए हैं। बता दें कि Jharkhand के लगभग इकसठ सौ स्कूलों में पिछले तीन वर्षों में बच्चों का नामांकन घटा है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने नाराजगी और चिंता जताते हुए कारणों की पहचान कर नामांकन बढ़ाने के सख्त निर्देश दिए हैं। Jharkhand में स्कूली शिक्षा के क्षेत्र में हाल में उठाए गए कुछ बड़े कदम की बात करेंगे तो बातों का जिक्र जरूर आएगा। बता दें, पहला राज्य के सभी सरकारी स्कूलों के भवन का रंग बदलना और दूसरा बच्चों के स्कूल ड्रेस बदलना है। रांची मेयर ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से की मुलाकात। भाजपा की राष्ट्रीय मंत्री सह रांची के मेयर आशा लकड़ा ने शुक्रवार को नई दिल्ली में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से शिष्टाचार मुलाकात की। आशा लकड़ा ने बताया कि राष्ट्रपति बनने के बाद द्रौपदी मुर्मू से यह उनकी पहली मुलाकात थी। इस दौरान Jharkhand के विकास को लेकर कई बिंदुओं पर चर्चा हुई। साथ ही राज्य के किसानों के हालात पर भी बातचीत हुई। राष्ट्रपति और मेयर ने एक दूसरे को श्री कृष्ण जन्माष्टमी की शुभकामनाएँ भी दी।
जमशेदपुर से छिनतई गिरोह के सरगना सहित नौ गिरफ्तार। पुलिस ने शहर में हो रही छिनतई करने वाले गिरोह के सरगना समेत नौ लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपितों में परसुडीह नामोटोला निवासी सरगना सुमित सिंह शामिल हैं। बता दें, पुलिस ने आरोपितों की निशानदेही पर पाँच मोबाइल, तीन सोने की चेन, तीन बाइक और अन्य सामान बरामद किया है। पुलिस के अनुसार पूछताछ में आरोपितों ने बताया है कि अब तक सभी ने मिलकर जमशेदपुर और आसपास के इलाकों में कई घटनाओं को अंजाम दिया जा चुका है। सीबीएसई बोर्ड कंपार्टमेंट परीक्षा तेईस से। सीबीएसई के दसवीं व बारहवीं बोर्ड की तेईस अगस्त से होने वाली कंपार्टमेंट परीक्षा के लिए सभी स्कूलों को कोरोना गाइडलाइन का पालन करने के निर्देश जारी किए गए हैं। इससे पहले टर्म टू की परीक्षा के समय भी कोरोना मानकों का पालन करने को कहा गया था, लेकिन संक्रमण दर कम होने से अधिकांश स्कूलों में इसे लेकर बहुत सख्ती नहीं की गई थी। बता दें, गाइडलाइन के अनुसार विद्यार्थियों को सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बैठना होगा, सैनिटाइजर की व्यवस्था भी करनी होगी, मास्क लगाना भी जरूरी होगा। दसवीं की कंपार्टमेंटल परीक्षा तेईस से वहीं उनतीस अगस्त तक चलेगी व बारहवीं की परीक्षा सिर्फ तेईस अगस्त को ही होगी। बारिश से फसल बचाने के लिए परामर्श। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय की ग्रामीण कृषि मौसम सेवा ने राज्य में भारी बारिश की संभावना के मद्देनजर किसानों को परामर्श जारी किया है। इसमें किसानों को बताया गया है कि दो तीन दिन तक खेतों में लगी फसल में दवा का छिड़काव न करें। भारी वर्षा के कारण फसल पर संभावित असर को देखते हुए धान की समय पर बोई फसल पुष्पावस्था में है। ज़्यादा जल जमाव या पानी के तेज बहाव से पौधों के गिरने की आशंका है। इससे बचने के लिए खेत में ज़रूरत से अधिक जल जमाव न होने देने व सुरक्षित जल निकासी के लिए खेत की मेड़ के चारों ओर नाली बनाने को भी कहा गया है। बैंकिंग व ई कॉमर्स में 2500 रिक्तियों के लिए आवेदन। मारवाड़ी कॉलेज के प्लेसमेंट सेल की ओर से टाइम्स प्रो के माध्यम से विद्यार्थियों को बैंकिंग, ई कॉमर्स व सप्लाई चेन मैनेजमेंट में जाने के लिए विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए W W W dot Marwari college Ranchi dot A C dot in placement dot S P X पर आवेदन कर सकते हैं, जिसके लिए 2500 सीटें उपलब्ध हैं। 25 से 28 साल आयु वर्ग के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं और उन्हें 50 प्रतिशत अंक के साथ स्नातक उत्तीर्ण होना जरूरी है। निजी क्षेत्र में आरक्षण की घोषणा भ्रामक बीजेपी। भारतीय जनता पार्टी ने हेमंत सोरेन सरकार पर जनता से झूठे वादे करने और लोक लुभावन घोषणा के जरिए ठगने का आरोप लगाया है। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि मुख्यमंत्री ने निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है। जब नई स्थानीय नीति की घोषणा राज्य सरकार ने की ही नहीं तो फिर नई नियमावली में स्थानीयता पर रघुवर दास सरकार की ही नीति माननी पड़ेगी। यह भी पूछा कि चालीस हजार से ज़्यादा कमाई करने वालों को राज्य सरकार बाहर क्यों भेजना चाहती है।
Jharkhand के 180 प्रखंडों में सुखाड़ की स्थिति, अधिकारियों ने सौंपी रिपोर्ट। राज्य के 24 जिलों के 180 प्रखंड सुखाड़ की चपेट में हैं। राज्य के चार जिलों में मध्यम सूखे, वहीं सात में गंभीर सूखे और तेरह जिलों में सूखे के चरम पर है। राज्य सरकार के अधिकारियों द्वारा 24 जिलों के 126 प्रखंडों में बारिश और बुआई की स्थिति का आकलन करने के बाद तैयार रिपोर्ट में इन तथ्यों का उल्लेख किया गया है। बता दें, सरकार ने सूखे की स्थिति का आकलन ड्रॉट मैनुअल 2016 में निहित प्रावधान के तहत किया है। सरकार ने पलामू प्रमंडल में सूखे की स्थिति पर विशेष रिपोर्ट के लिए सात सदस्यीय समिति का भी गठन किया है। धन्यवाद। आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.